नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं HDFC life के बारे में। सेवन परसेंट की भारी तेजी हमें आज देखने को मिली है, जिसका रीजन है कि HDFC life को निफ्टी फिफ्टी में एंट्री मिल चुकी है। तो क्या ये सही समय है इसमें इन्वेस्ट करने का या नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं HDFC life के बारे में। तो आप देख पाएंगे HDFC life में जो तेज़ी देखने को मिली है वो इसी के कारण है कि जुलाई 31 से हमें निफ्टी 50 में HDFC life दिखने वाला है, वो जगह लेने वाला है वेदांता की, क्योंकि वेदांता डीलिस्ट होने वाला है। सारे इंडाइसेस से वेदांता को निकाला गया है। अलग-अलग चेंजेस देखने को मिला है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। वेदांता निफ्टी 500, निफ्टी 200, निफ्टी 100 और निफ्टी लार्ज मिड कैप 250 में से भी निकाला जा रहा है। उसकी जगह पर हमें देखने को मिलेगा, फिलहाल ही लिस्टिंग हुई थी जिसकी एस बी आई कार्ड्स हमें देखने को मिलने वाला है इन सभी इंडाइसेस में वेदांता की जगह पर। और साथ ही साथ जो मेटल इंडेक्स है उसमें से भी वेदांता को निकाला जा रहा है, उसकी जगह पर हमें मिश्रा धातु निगम दिखाई देगा, यानी कि मिधानी दिखाई देने वाला है। निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स में पहले हमें HDFC life दिखाई दिया था, लेकिन उसे हटाकर एस बी आई कार्ड्स दिखाई देने वाला है, क्योंकि HDFC life को निफ्टी 50 में शिफ्ट कर दिया गया है, जो कि कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही पॉजिटिव बात है, क्योंकि जो निफ्टी 50 इंडेक्स है साथ ही साथ सेंसेक्स है, वो हमारे ओवरऑल देश के इकोनॉमी को रिप्रेजेंट करते हैं। निफ्टी 50 और सेंसेक्स में सिर्फ fundamentally strong company bluechip stocks ही रखे जाते हैं। तो ये एक सम्मान की बात है इस कंपनी के लिए कि उसे निफ्टी 50 में जगह मिली है और इसी के कारण हमें आज तेजी भी देखने को मिली थी। अब चलिए बात कर लेते हैं कंपनी के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि HDFC Life Insurance Company एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप है वन लाख टेन थाउजेंड करोड़ के आसपास। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है फाइव सेवेंटी टू रुपीज़, जो कि हमें four point four one percent ऊपर दिखा है। आज का जो हाई बना था वो था फाइव नाइन्टी के आसपास, जो कि हमें सेवन परसेंट तेज दिखा था। वन वीक के रिटर्न्स के बारे में बात करें तो टू परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। वन मंथ के बारे में बात करें तो टेन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई दे रहे हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो तकरीबन पंद्रह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई देते हैं। फाइव ईयर लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो भी फिफ्टी नाइन परसेंट के अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इतनी ज़्यादा पुरानी लिस्टिंग नहीं है, 2017 के एंड में हमें इसकी लिस्टिंग देखने को मिली थी। की मैट्रिक्स के बारे में बात कर लेते हैं तो आप देख पाएंगे पी रेशियो है 85.21, जबकि सेक्टर का पी 22.5 है। तो आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा महंगे वैल्यूएशन पे यह ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो की बात करें तो वो है 19.58, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक है 1.74। तो आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूएशन यहाँ पर भी नजर आता है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, अच्छी कंपनी है। अगर आपको इसका फंडामेंटल एनालिसिस देखना है तो टॉप राइट कॉर्नर पे एक लिंक आ रही होगी, उसे क्लिक कीजिए और इसका फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं, देख सकते हैं। हमने वहां पर वीडियो पे पूरी चर्चा की है, कैसी कंपनी है, कैसा फाइनेंशियल ट्रेंड है, कैसा इनकम स्टेटमेंट है। इस वीडियो में सारी चर्चा नहीं करेंगे और चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में बात कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश से पहले स्टॉक 600 के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद अच्छी खासी गिरावट हमने देखी, 350 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और आप देख पाएंगे उसके बाद अच्छी रिकवरी भी देखने को मिली है। ऑलमोस्ट 600 के आसपास पहुंच चुका है, 576 की हमें आज क्लोजिंग भी देखने को मिली है। अगर बात करें करंट सिचुएशन के बारे में तो आप देख पाएंगे सारे मूविंग एवरेज के ऊपर फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है, चाहे वो ट्वेंटी डेज़ का हो, फिफ्टी डेज़ का हो, हंड्रेड डेज़ का हो या टू हंड्रेड डेज़ का हो। अगर बात करें इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर कैलकुलेट होकर आता है वो 84.71, आप देख पाएंगे हाईली ओवरबॉट जोन में ऑलरेडी एंटर कर चुका है, तो यहाँ पर हमें फ्रेश पोजीशन बनाना थोड़ा रिस्की हो सकता है, यहाँ पर हमें टेक्निकल करेक्शन देखने को मिल सकता है। अगर बात करें आरएसआई के बारे में तो आप देख पाएंगे आरएसआई का नंबर जो कैलकुलेट होकर आता है वो 72.02, यहाँ पर हमें ओवरबॉट जोन देखने को मिला है। अगर ये और ऊपर जाता है और 80 के ऊपर निकल जाता है नंबर तो हमें यहाँ पर भी हाईली ओवरबॉट जोन भी देखने को मिल सकता है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के बारे में तो आप देख पाएंगे एमएसीडी में हमें बुलिश क्रॉसओवर ही देखने को मिला है। काफ़ी समय पहले बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला था और उसके बाद तेज़ी यहाँ पर कंटिन्यू रहती हुई दिखाई दे रही है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे कि बॉलिंजर बैंड के मीडियन के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद ये अपर बैंड के आसपास बार बार ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी दिनों से इसमें अपर मूवमेंट चली है, तो यहाँ पर हमें कभी भी टेक्निकल करेक्शन देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ हमने देखा आज का जो हाई बना था उससे काफ़ी ज़्यादा नीचे हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। अगर बात करें अपर बैंड का लेवल जो है 566 का, मीडियन जो है वो कैलकुलेट होकर आता है 525 का लेवल, लोअर बैंड जो है वो है 483 का लेवल। अब बात कर लेते हैं इसमें पिवट पॉइंट्स के बारे में तो आप देख पाएंगे पिवट लेवल जो कैलकुलेट होकर आता है वो है 529 का लेवल। रेजिस्टेंस की बात करें तो करंट मार्केट प्राइस के आसपास ही एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है जो कि उसके ऊपर ही हमें क्लोजिंग देखने को मिले, लेकिन वहाँ पर स्टॉक सस्टेन हो पाता है या नहीं या आगे आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। आगे जो दूसरा हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो है 598 का लेवल। अगर नीचे के लेवल्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे 505 का लेवल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। 505 का लेवल के भी नीचे जाए तो हमें 461 का लेवल भी दिखाई देता है। हालांकि इतनी ज़्यादा गिरावट आगे आने वाले कुछ ही दिनों में हो जाएंगे, इसके चांसेस कम ही दिखाई दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं ऑल टाइम चार्ट पर वहाँ पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख पाएंगे हम लोग ऑल टाइम चार्ट पर आ चुके हैं, जहाँ पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा। 2017 के एंड में हमें इसकी लिस्टिंग देखने को मिली थी और आप देख पाएंगे उसके बाद अच्छी तेज़ी भी देखने को मिली है, लेकिन फिर से हमें 500 के आसपास रेसिस्टेंस फेस करने के बाद प्रॉफिट बुकिंग देखने के बाद स्टॉक वापस नीचे आता हुआ नजर आया था। 350 के आसपास हमें स्टॉक आता हुआ नजर आया था, लेकिन उसके बाद 2019 का जो ईयर रहा था सारे इंश्योरेंस कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा दिखाई दिया था। आप देख सकते हैं अच्छी तेजी देखने को मिली, 650 के आसपास स्टॉक पहुंच चुका था, लेकिन मार्केट में क्रैश देखने को मिला। वही 350 का लेवल हमें वापस देखने को मिला था, वहां पर फिर से सपोर्ट लिया और वापस हमें तेजी देखने को मिल रही।
चलिए बात कर लेते हैं इसमें पोजीशंस के बारे में। अगर आपने बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बना रखी है, आप अभी लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है लॉस बुक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छी कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने नीचे पोजीशन बनाई है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है आप प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि हमने देखा काफ़ी दिनों से बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो वहाँ पर उसे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है। साथ ही साथ मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर भी हाईली ओवरबॉट हो चुका है, आरएसआई का नंबर ओवरबॉट हो चुका है, पिवट पॉइंट्स पर हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, उसी के आसपास आज भी इसे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा है। और साथ ही साथ आज की जो कैंडल यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है, उसमें भी हमने देखा ऊपर के प्राइस पर हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और जो क्लोजिंग थी वो टुडेज हाई से काफ़ी नीचे हुई थी। तो यहाँ पर जो शॉर्ट टर्म के लिए जिन्होंने लिया है वो प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं। फ्रेश बाय के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, एक्टिव इन्वेस्टर हैं, तो मेरा मानना है 500 का लेवल आपके लिए अच्छा लेवल है, क्योंकि हमने देखा स्टॉक ने पहले भी उसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया था और वापस तेज़ी दिखाई थी। साथ ही साथ बॉलिंजर बैंड का लोअर बैंड 498 का लेवल था। साथ ही साथ हमने देखा पिवट पॉइंट्स पर जो सपोर्ट बनकर आता था वो भी था 505 के लेवल के आसपास। तो अगर आपको 490 से 510 के लेवल में ये जोन में आपको मिलता है, यानी कि 500 के आसपास अगर आपको ये मिलता है, तो वहाँ पर एग्रेसिव इन्वेस्टर थोड़ी सी पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन अगर आप वेट करना चाहते हैं, पेशेंट इन्वेस्टर हैं, कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, तो मेरा मानना है आपको 450 का वेट करना चाहिए, क्योंकि हमने देखा है 450 के आसपास स्टॉक ने पहले भी सपोर्ट लिया था और वापस तेज़ी भी दिखाई थी। और साथ ही साथ पिवट पॉइंट पर जो दूसरा सपोर्ट बनकर आता था वो भी 450 के आसपास था। तो मैंने लेवल्स आपको बता दिए हैं, लेकिन कौन से लेवल पर लेना है ये तो आपका डिसीजन है। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.